हेलो फ्रेंड्स विलकम है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे ताज महल के साथ ऐसा क्यों किया गया था? चलिए जानते हैं वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले यह घटना 1971 की है जब पाकिस्तान और इंडिया के बीच युद्ध चल रहा था और उस समय सरकार को ऐसा लग रहा था कि पाकिस्तान का अगला निशाना ताज महल होगा जैसे कि हम सबको पता है कि ताज महल इस तरीके से बनाया गया है कि वह चांद की रोष्णी में चमकता है इसलिए उसकी रोष्णी को कम करने के लिए सरकार ने ताज महल को पत्तियों, लकडियों और काले कपड़े से ढग दिया था ताकि वह रात को ना चमके और लगभग 15 दिन तक ऐसा किया गया था इतिहास में कई बार ऐसे मौके आये हैं जब सरकार ने ताज महल को बचाने के लिए जोर लगा दिया था इस युद्ध के दौरान अमेरिका और ब्रिटेन को खूफिया जानकारी मिली थी कि जापान और जर्मनी मिलकर ताज महल को गिराना चाहते हैं इसके लिए वो ताज महल पर हवाई हमला करने का प्लैन बना रहे थे अंग्रेज ताज महल को तोड़ कर उसका पत्थर ब्रिटेन ले जाना चाहते थे इसलिए 15 दिनों के लिए सरकार ने ऐसा किया था दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीस वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा